Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys Facebook ad series के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट Audience Targeting. गाइस हमें पता है कि Facebook Ads के अंदर जो Audience Targeting का ऑप्शन है बहुत ही ज़्यादा वास्ट है, बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। हमारे पास अलग-अलग तरीके के ऑप्शंस होते हैं, हमारे पास अलग-अलग तरीके की केसेस होते हैं जिनके बेसिस पर हम लोग ऑडियंसेस को क्रिएट कर सकते हैं। बट इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ अबाउट Detailed Targeting. हम लोग समझने वाले हैं कि Facebook Ads के अंदर जो Detailed Targeting का हमें ऑप्शन मिलता है ये क्या है, ये किस तरीके से काम करता है और इसका एक्चुअली मतलब क्या है और क्या-क्या ऑप्शंस हमें इसके अंदर देखने को मिलते हैं। तो एक तरीके से हम लोग रन थ्रू करने वाले हैं या वॉक थ्रू करने वाले हैं कि Detailed Targeting के अंदर हमें क्या-क्या ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। तो गाइज मैंने आपको एक वीडियो दिया था, अ, इसी पर्टिकुलर प्लेलिस्ट के अंदर जहां पर हम लोगों ने ऑडियंसेस को थ्योरेटिकली समझा था कितने तरीके की ऑडियंसेस होती हैं। उस वीडियो में हम लोगों ने बात करी थी कि एक ऑडियंस टाइप हमारे पास होता है जिसको हम लोग बोलते हैं सेव्ड ऑडियंस, राइट। तो हम लोग सेव्ड ऑडियंसेस क्रिएट कर सकते हैं। अब सेव्ड ऑडियंस का क्या मतलब है? गाइस सेव्ड ऑडियंस एक तरीके की कोल्ड ऑडियंस होती है, मतलब वो ऑडियंस जो पहले हमारे बिजनेस से इंटरैक्ट नहीं किए। यहां पर हम कस्टम ऑडियंस की बात नहीं कर रहे हैं, यहां पर हम उस ऑडियंस की बात नहीं कर रहे हैं जो हमारी वेबसाइट के ऊपर विजिट कर चुकी है, जो हमारी वेबसाइट के ऊपर कोई इंटरैक्शन कर चुकी है, या वो ऑडियंस जो हमारे फेसबुक पेज से इंटरैक्ट कर चुकी है, इंस्टाग्राम अकाउंट से इंटरैक्ट कर चुकी है, हमारे लीड फॉर्म को पहले फिल कर चुकी है। ऐसी किसी भी ऑडियंस की हम लोग बात नहीं कर रहे हैं। हम लोग कोल्ड ऑडियंस की बात कर रहे हैं, उन यूजर्स की बात कर रहे हैं जो एक्चुअली फेसबुक के ऊपर ब्राउज कर रहे हैं या फेसबुक को ब्राउज कर रहे हैं या फेसबुक के को यूज कर रहे हैं, राइट। हम उन यूजर्स की बात कर रहे हैं। तो उन यूजर्स की जो डिफरेंट एक्टिविटीज होती हैं, जैसे मैं एक फेसबुक का यूजर भी हूं, मैं एक एडवर्टाइजर भी हूं, एज वेल एज मैं एक फेसबुक का यूजर भी हूं। तो मैं क्या करूंगा, मैं फेसबुक के ऊपर जाता हूं और मैं बहुत सारे इंटरेक्शंस फेसबुक के ऊपर करता हूं, ठीक है। एक जैसे इंटरेक्शन मुझे कोई एक Digital Marketing का ऐड दिखा तो हो सकता है मैं उसके नीचे कमेंट कर दूं। तो जैसे ही मैं उस पर्टिकुलर ऐड के साथ इंटरेक्ट करता हूं, उस ऐड के नीचे मैं कमेंट करता हूं, तो फेसबुक को ये सिग्नल जाता है कि ये जो यूजर है इसको Digital Marketing में इंटरेस्ट है, तो वो मुझे Digital Marketing वाले ऑडियंस के अंदर रख देता है। अब अगर कोई एडवर्टाइजर आए और, अ, Digital Marketing में इंटरेस्ट रखने वाले लोगों को टारगेट करता है तो देयर आर हाई चांसेस कि अगर मैं उसकी लोकेशन वगैरह टारगेटिंग में फिट बैठता हूं तो देयर आर हाई चांसेस कि मुझे जो है वो ऐड दिख जाएगा। तो इस तरीके से ये जो सेव्ड ऑडियंस का कॉन्सेप्ट है ये काम करता है, या इस तरीके से जो सेव्ड ऑडियंस के अंदर यूजर्स फेसबुक ऐड करता जाता है, या जो सेव्ड ऑडियंस का डिब्बा है, आ, फेसबुक का उसको बढ़ाता जाता है, या सेव्ड ऑडियंस के अंदर कैसे यूजर्स आते हैं, कोल्ड ऑडियंस के अंदर कैसे यूजर्स आते हैं, ये उसका मैकेनिज्म है। ये तो मैंने एक सिग्नल आपको बताया कि यूजर की एक एक्टिविटी से किस तरीके से सेव्ड ऑडियंस के अंदर जो है इंफॉर्मेशन जाती है। उसी तरीके से जैसे मैं अपनी प्रोफाइल बनाता हूं, मैंने अपने कुछ डेट ऑफ बर्थ रखी, उससे मेरी एज के बारे में फेसबुक को पता चल जाता है। मैं प्रोफाइल के अंदर जो अपना मैरिटल स्टेटस है उसको मैं मेंशन करता हूं, उससे फेसबुक को पता चल जाता है कि ये, अ, सिंगल है या मैरिड है, राइट। मैं, अ, जो है दूसरी जो भी इंफॉर्मेशन मैं प्रोफाइल के अंदर रखता हूँ, जैसे मैं अगर अपना वर्क एक्सपीरियंस जो है वो प्रोफाइल के अंदर मेंशन करता हूँ, मैं ये मेंशन करता हूँ कि मैं लेट से मैं टीसीएस में जॉब करता हूँ या एचसीएल में जॉब, जॉब करता हूँ या मैं इंडियन गवर्नमेंट के लिए जॉब करता हूँ, तो वो जो भी चीज़ें, जो भी इंफॉर्मेशन मैं प्रोफाइल के अंदर, मेंशन करता हूँ, प्रोफाइल के अंदर यूज़ करता हूँ, फेसबुक का जो सिस्टम है उस इंफॉर्मेशन के बेसिस पर मुझे डिफरेंट डिफरेंट ऑडियंस सेट के अंदर रखता है। फिर एडवर्टाइजर जाता है और फेसबुक से बोलता है कि मैं इस टाइप के लोगों को टारगेट करना चाहता हूँ, तो अगर मैं उनकी ऑडियंस सेट में आता हूँ या आप उनके ऑडियंस सेट में आते हैं, ठीक है, जो भी एडवर्टाइजर ने कैरेक्टरिस्टिक्स डिफाइन करी हैं उसके बेसिस पे, तो आपको जो एडवर्टाइजर ऐड दिखाना चाहता है वो आपको दिखाई देता है। तो गाइस इस टाइप से जो हमारी कोल्ड ऑडियंस है Facebook Ads के अंदर वो पॉपुलेट होती है, वो बनती है। तो क्या-क्या हमें ऑप्शन मिलते हैं, किस तरीके से इंटरेस्ट के बेसिस पे हम टारगेटिंग कर सकते हैं और क्या-क्या हमें ऑप्शंस मिलते हैं, इन सारी चीज़ों को हम लोग डिटेल में यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे। अब गाइस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको स्टार्टिंग में बता दूं, जब कभी भी हम लोग यहाँ पर डिटेल टारगेटिंग के ऑप्शन पर जाएंगे तो आप देखोगे आपको यहाँ पर बहुत से तरीकों से ऑडियंस को टारगेट करने का अपॉर्चुनिटी मिलती है, ऑप्शंस मिलते हैं। जैसे आपने कहा मैं उनको टारगेट करना चाहता हूँ जिनको Digital Marketing में इंटरेस्ट है, मैं उनको टारगेट करना चाहता हूँ जिनको स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट है, मैं उनको टारगेट करना चाहता हूँ जो इस लाइक इस पर्टिकुलर मैगजीन को फॉलो करते हैं, मैं उनको टारगेट करना चाहता हूँ जो इस इन्फ्लुएंसर को फॉलो करते हैं, मैं उसको टारगेट करना चाहता हूँ जिसका बर्थडे जो है मार्च में आता है, मैं उसको टारगेट करना चाहता हूँ जो आईफोन यूज़ करता है। There are different ways. तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप एक बार ना ये जितने भी ऑप्शंस यहाँ पर दिए हुए हैं आप इनका गो थ्रू कर लें, एक एक ऑप्शन को आप देख लें कि कौन-कौन से आपको ऑप्शंस यहाँ पर दिए हैं। देखो उससे बेनिफिट क्या होगा, ये चीज़ें ओवर द टाइम आपके लिए और ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाएंगी, क्योंकि पहले दिन अगर कोई बिगिनर इसको देख रहा है तो पहले ही दिन सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी, ज़रूरी नहीं है। बट अगर आपने जो डिटेल टारगेटिंग के अंदर हमें बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं जिसके बेसिस पर हम लोग टारगेटिंग कर सकते हैं, वो अगर आपके दिमाग में रहते हैं तो आप कभी भी किसी क्लाइंट से इंटरेक्ट कर रहे होते हैं या आप अपने बिजनेस के लिए जब ऑडियंस बनाने जाते हैं तो आप जब केसेस बनाते हैं ना, मैं उनको दिखाना चाहता हूँ, ठीक है, इस टाइप की मैं ऑडियंस को दिखाना चाहता हूँ, तुरंत आपके दिमाग में प्ले करता है कि वो ऑडियंस ना फेसबुक के अंदर अवेलेबल है या भी नहीं है, ठीक है। अगर मैं इनको टारगेट करना चाहता हूँ, लेट से मैं रिच लोगों को टारगेट करना चाहता हूँ, मेरे पास एक ऐसा क्लाइंट आता है, उसके पास एक ऐसी प्रोडक्ट या सर्विस है जो बेसिकली रिच लोगों के लिए, तो रिच लोगों की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है मेरे दिमाग में तुरंत आएगा, अच्छा रिच लोग क्या करते होंगे, थोड़ी लग्जरी लाइफस्टाइल जीते होंगे, ओके ठीक है, तो ये मैंने एक कैरेक्टरिस्टिक रख ली। रिच लोग जो है वो इन्वेस्टमेंट्स पे ध्यान देते होंगे, ये मैंने एक कैरेक्टरिस्टिक्स रख ली। तो इस टाइप से आपको समझना पड़ेगा कि रिच लोगों को टारगेट करने के लिए luxury lifestyle, frequent travellers, those who owns iPhone, ये सारी जो मैं चीज़ें सोच रहा हूँ ये वास्तव में फेसबुक के अंदर टारगेट हो भी सकती हैं या नहीं हो सकती। अब ये आपको कैसे पता चलेगा, जब आपने ये जो डिटेल टारगेटिंग का ऑप्शन है ना, इसको बहुत डिटेल में आपने एक्सप्लोर किया होगा, समझा होगा, तो ये आप बड़ी आसानी से फिगर आउट कर लेंगे, बहुत ही ईजी होगा आपके लिए, बड़ी आसानी से फिगर आउट कर लेंगे कि हाँ भाई मैं इस टाइप से टारगेटिंग जो है वो कर सकता हूँ। और ये ओवर द टाइम ही आएगा, ऐसा नहीं है पहले दिन आप बैठो और सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएं, ऐसा भी नहीं। बट मैं ये ज़रूर रिकमेंड करूंगा कि आप इसमें जाकर एक एक ऑप्शन एक बार ज़रूर देखें। हो सकता है बहुत सारे ऑप्शन हैं तो हो सकता है एक दो दिन आपको लग जाए इस चीज़ के लिए, बट आपको देखना चाहिए, राइट। तो गाइज अब हम लोग देखना शुरू करते हैं कि कौन-कौन से हमें ऑप्शन यहाँ पर मिलते हैं। तो गाइज जैसे ही मैं डिटेल टारगेटिंग के अंदर जाऊंगा और यहाँ पर सबसे पहले या तो मुझे अगर कुछ पता है, जैसे मैं Digital Marketing में इंटरेस्ट रखने वाले लोगों को, अ, जो है टारगेट करना चाहता हूँ, तो what I can do is I can simply go ahead और मैं यहाँ Digital Marketing टाइप कर दूंगा, राइट। तो जब मैं Digital Marketing यहाँ टाइप करूँगा तो ऑटोमेटिकली ना मुझे यहाँ पर कुछ, आप देखोगे यहाँ पर मुझे कुछ सजेशंस आ जाएंगे, उनके बेसिस पे मैं टारगेटिंग कर सकता हूँ, राइट। अदरवाइज अगर हम डिटेल टारगेटिंग की बात करें तो मेजरली ये तीन कैटेगरीज में डिवाइड है। मतलब डिटेल टारगेटिंग के अंदर भी जो ऑडियंसेज है ना उनकी तीन मेजर कैटेगरीज हैं। जैसे सबसे पहली जो कैटेगरी है that is on the basis of demographics. तो हम डेमोग्राफिक के बेसिस पर जो है ऑडियंस बना सकते हैं, हम इंटरेस्ट के बेसिस पे ऑडियंस बना सकते हैं और हम बिहेवियर के बेसिस पे ऑडियंस बना सकते हैं, राइट। तो ये तीन मेजर हमारे पास जो है ऑप्शंस होते हैं। अब जैसे आपको लगा कि आप डेमोग्राफिक के बेसिस पे जो ऑडियंस बना रहे हैं उसको आप एक एड ग्रुप के अंदर रखना चाहते हैं, इंटरेस्ट के बेसिस वाली ऑडियंस को आप एक एड ग्रुप के अंदर रखना चाहते हैं टेस्टिंग के पर्पज से, तो वो आप कर सकते हैं। तो ये जो ऑडियंस क्रिएशन है और पैरेलली जो आपको एड सेट्स के स्ट्रक्चर बनाने, ये किस तरीके से बनाने, ये सारी चीज़ें पैरेलली चलती हैं, राइट। तो अगर हम लोग एक एक करके एक्सप्लोर करने की कोशिश करें, जैसे मैं डेमोग्राफिक्स में जाता हूँ तो यू कैन सी आप उन लोगों को टारगेट कर सकते हो जिनका जो एजुकेशन लेवल है वो हाई स्कूल है, जिनका जो एजुकेशन लेवल है वो यूनिवर्सिटी है, जिनके पास डॉक्टरेट डिग्री है, ठीक है। तो लेट से अगर मैं आ, किसी बिल्डर के लिए जो है एड रन कर रहा हूँ या किसी रियल एस्टेट कंपनी के लिए मैं एड रन कर रहा हूँ, तो अगर मुझे जो है थोड़े से इंटेलेक्चुअल लोग चाहिए तो मैं उन लोगों को टारगेट करने की कोशिश करूंगा जिनके पास डॉक्टरेट डिग्री है। सो आई गो अहेड और मैं अगर इसके ऊपर होवर भी करता हूँ तो यू कैन सी कि इसका जो साइज़ है, ओवरऑल जो साइज़ है वो कितना है, ठीक है। और इस डेमोग्राफिक की जो लेवल है वो क्या है, मतलब कहाँ पर ये डेमोग्राफिक है। तो एडुकेशन में, एडुकेशन लेवल के अंदर डॉक्टरेट डिग्री आती है, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन मतलब इसके बारे में और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है, people who indicated their highest education level as doctorate degree. तो ये बोल रहा है कि डॉक्टरेट डिग्री के अंदर वो लोग आप टारगेट कर सकते हो जिन्होंने ये इंडिकेशन दिया है फेसबुक को कि उनके पास डॉक्टरेट डिग्री है। अब उनके पास डॉक्टरेट डिग्री का मतलब उन्होंने एडुकेशन क्वालिफिकेशन का जो उनको ऑप्शन मिलता है प्रोफाइल में, उसमें उन्होंने मेंशन किया होगा, right. So you can go ahead and target foundation degree, you can target high school leavers, you can target people who own masters degree, ठीक है, जिनके पास कुछ प्रोफेशनल डिग्री है उनको आप टारगेट कर सकते हैं, राइट। एंड यहाँ पर देखो यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट जो है उनको आप टारगेट कर सकते हैं। So you can go ahead and university graduate वालों को, यंग वंस को अगर आपको टारगेट करना है तो कर सकते हैं। बट आपको मेक श्योर करना पड़ेगा, पहले ये समझना पड़ेगा आपको बहुत ही डिटेल में कि मेरा जो बिजनेस है वो क्या है और उसके हिसाब से जो परफेक्ट ऑडियंस की कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं वो क्या है। जब आपको उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स पता चलेंगी तब आपको पता चलेगा कि आपको किस तरीके से उनको यहाँ पर टारगेट करना है। लेट्स से मैं एंटरप्रेन्योर्स को टारगेट करना चाहता हूँ, मैं एक एग्जांपल मार के चलता हूँ, मैं एंटरप्रेन्योर्स को टारगेट करना चाहता हूँ, मेरी कोई भी ऐसी सर्विस है जो बेसिकली एंटरप्रेन्योर्स के लिए है, ठीक है।
तो मैं क्या करूंगा, मैं एंटरप्रेन्योर्स की जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनको मैं समझने की कोशिश करूंगा कि एंटरप्रेन्योर्स क्या करते हैं, एंटरप्रेन्योर्स किस तरीके की बुक्स को रीड करते होंगे। तो लेट से हो सकता है एंटरप्रेन्योर जो है रिच डैड पुअर डैड वाली जो बुक है उसको रीड करते हो, एंटरप्रेन्योर्स जो है वो मोटिवेशनल वीडियोस देखते हो, एंटरप्रेन्योर्स जो है वो स्टॉक में इन्वेस्टमेंट में जो है वो इंटरेस्ट रखते हो, ठीक है। तो इस टाइप से जो एंटरप्रेन्योरशिप की कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं या एक परफेक्ट, अ, या आइडियल एंटरप्रेन्योर की जो कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकती हैं उनको मैं यहाँ पर चेक करने की कोशिश करूंगा। जैसे मैं यहाँ पर अगर मोटिवेशन डालूं तो लेट्स सी कि मोटिवेशन से रिलेटेड कुछ आता है। देखो आ रहा है यहाँ पर मोटिवेशन में जो लोग इंटरेस्ट रखते हैं। अब देखो मोटिवेशन में इंटरेस्ट रखने वाले लोग बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग थोड़ा सा जो है और स्पेसिफिक जाएंगे, ठीक है। मोटिवेशनल मैं बुक्स यहाँ पर मेंशन करता हूँ एक बार। देखो बुक्स से रिलेटेड नहीं आ रहा है, मैं बुक वापस मेंशन करता हूँ, यहाँ पर नहीं आ रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं। देखो बहुत सारी ऐसी भी चीज़ें होंगी जो हमें यहाँ पर नहीं मिलेंगी, तो मोटिवेशन आपको यहाँ पर दिख रहा है। अगर आपको कोई बुक जो है उसका नाम पता है तो आप यहाँ पर जो है उसको सर्च कर सकते हैं, rich dad and poor dad. Let's say मैं यहाँ पर rich dad poor dad enter करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर rich dad and poor dad में इंटरेस्ट रखने वाले लोगों को मैं टारगेट कर सकता हूँ। And rich dad and poor dad is basically a book, ठीक है। तो ज़्यादातर जो लोग इन्वेस्टमेंट्स या ज़्यादातर जो लोग बिजनेस ओनर्स हैं या एंटरप्रेन्योर्स हैं उन्होंने रिच डैड पुअर डैड जो बुक है उसको पढ़ा होगा, राइट। तो इस टाइप से आप कैरेक्टरिस्टिक्स को मैच करने की कोशिश करते हैं और आप इसके लिए अगर चाहें तो एक एक्सेल सीट बना लें कि मैं जिस भी टाइप के लोगों को टारगेट करना चाहता हूं वो किस टाइप की बुक्स में इंटरेस्ट रखते होंगे वो रख लो आप, किस टाइप की मैगजीन्स में इंटरेस्ट रखते होंगे वो आप रख लो, उनका रूटीन जो है क्या होता है वो आप रख लो। थोड़ी सी एक्सरसाइज आपको करनी पड़ेगी तब आप बेहतर तरीके से Detailed Targeting को यूज कर पाएंगे। फिर से Detailed Targeting का मतलब यह है कि हम कोल्ड ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं, हम उस ऑडियंस को ऐड दिखाना चाहते हैं जो फेसबुक के ऊपर तो है लेकिन वो अभी भी हमारे किसी तरीके से बिजनेस से इंटरैक्ट नहीं करी। तो पहले हम उसको जो है अपना ऐड दिखाएंगे, वो हमारे ऐड से इंटरैक्ट करेगी, वो ऑडियंस की हम लोग बात कर रहे हैं वो ऐड से इंटरैक्ट करेगी, ऐड के ऊपर क्लिक करके हो सकता है वो हमारे लैंडिंग पेजेस के ऊपर जाए, उसके बाद वहां पर कुछ इंटरेक्शन करेंगे। हम लोग उस चीज़ को स्टडी करने की कोशिश करेंगे कि ये ऑडियंस जिस तरीके की इंटरेक्शन कर रही है हमारे पेज के ऊपर, वास्तव में वो इंटरेक्शंस वैल्यूएबल हैं या नहीं है, मतलब जो भी इंटरेक्शन वो कर रहा है वो वैल्यूएबल है या नहीं है। फिर उन इंटरेक्शन के बेसिस पर हम लोग कस्टम ऑडियंस बनाएंगे कि कौन लोग हमारे इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर आए उनको हम एक ऑडियंस सेट में रखना चाहते हैं, कौन लोग इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर आए उनको मैं ऑडियंस सेट में रखना चाहता हूँ, जो लोग कन्वर्ट हो चुके हैं उनको भी ऑडियंस बना के नई ऑडियंस है उसको एक्सक्लूड करना चाहूंगा मैं, कन्वर्टर्स को तो हम लोग नहीं रखेंगे, जिन्होंने वीडियो देखा उसके बेसिस में हम ऑडियंस बनाना चाहेंगे। So the process goes on and goes on. और आपको जैसे अगर यहाँ पर आपको लेट से बुक्स जो हैं उनके बेसिस पे ऑडियंस बनानी है तो वो आप बना लो यहाँ पर, राइट। अब यहाँ पर क्योंकि मैंने यहाँ पर एक बुक को टारगेट करने की कोशिश करी है rich dad poor dad book में जो लोग इंटरेस्ट रखते हैं, तो अब इस बुक के ऑथर को भी हम लोग टारगेट कर सकते हैं, right. So we can go ahead and target Robert Kiyosaki, right, and let's see कि उसकी टारगेटिंग यहाँ पर अवेलेबल है या नहीं है। देखो यहाँ पर अवेलेबल है, right. So we can go ahead and target Robert Kiyosaki, right. तो जो लोग रॉबर्ट कियोसाकी में इंटरेस्ट रखते होंगे, सीधा सा मतलब ये है कि जो लोग उससे रिलेटेड पेजेस होंगे फेसबुक के ऊपर, रॉबर्ट कियोसाकी से रिलेटेड जो पेजेस होंगे, ठीक है, उनको फॉलो करते होंगे लोग, तो इसका मतलब वो लोग इस चीज में इंटरेस्ट रखते हैं, राइट। लेट से मैं उन लोगों को टारगेट करना चाहता हूं, मैं फिर से एक एग्जांपल ले रहा हूं आपके सामने। लेट से मैं उन लोगों को टारगेट करना चाहता हूं जो Digital Marketing में इंटरेस्ट रखते हैं। तो आप क्या करोगे, जनरली बिगिनर्स क्या करते हैं, सीधे यहां पर गए और उन्होंने कहा मैं उनको टारगेट करना चाहता हूं जो Digital Marketing में इंटरेस्ट रखते हैं। तो मैं यहां पर गया, Digital Marketing में इंटरेस्ट रखने वालों को मुझे टारगेट करना है, सो I am going ahead और सिंपली मैं Digital Marketing यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ। हाँ भाई ठीक है, हमारी टारगेटिंग हो गई, हमने उन लोगों को टारगेट कर दिया जो लोग Digital Marketing में इंटरेस्ट रखते हैं। बट, बट जो लोग Digital Marketing में इंटरेस्ट रखते हैं वो किस टाइप के टूल्स को यूज करते होंगे, वो किस टाइप की बुक्स को फॉलो करते होंगे, वो किस टाइप के इन्फ्लुएंसर्स को फॉलो करते होंगे, इसको भी हमें देखना है, ठीक है। तो लेट्स से जो लोग Digital Marketing में इंटरेस्ट रखते होंगे, तो ये मैंने एक एड ग्रुप बना दिया Digital Marketing में इंटरेस्ट रखने वालों का। फिर मैंने देखा कि Digital Marketing में जो लोग इंटरेस्ट रखते होंगे वो कुछ स्पेसिफिक टूल्स में या सॉफ्टवेयर में भी इंटरेस्ट रखते होंगे, तो मैंने एक और एड ग्रुप बना दिया for the purpose of software only, और उसके अंदर मैं क्या टारगेट कर रहा हूं, केवल और केवल सॉफ्टवेयर। देखते हैं, जैसे मॉज एक सॉफ्टवेयर है, so we can target people who have interest in Moz, और इसको मैं एक दूसरे एड ग्रुप के अंदर रख सकता हूं। देख सकते हो आप यहाँ पर मॉज मार्केटिंग सॉफ्टवेयर आपको स्टार्टिंग में ही दिख रहा है। We can go ahead and target Ahrefs, Ahrefs is again a tool. देखते हैं हम लोग यहाँ पर टारगेट कर सकते हैं कि नहीं आरएफ्स को। देखो आरएफ्स को हम लोग नहीं कर सकते हैं। Let's say we are going ahead and we are going to target SEMrush right now. देखो SEMrush को हम लोग टारगेट कर सकते हैं। Can we target Mailchimp? Let's see. देखो मेल चिम्प में इंटरेस्ट रखने वाले लोगों को भी हम लोग टारगेट कर सकते हैं। तो देयर आर डिफरेंट वेज जिसके थ्रू हम लोग यहाँ पर ऑडियंस है वो क्रिएट कर सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट चीज, as soon as you will select the audiences over here, कौन सी ऑडियंस? Cold audience. जैसे ही हम लोग यहाँ पर कोल्ड ऑडियंस सेलेक्ट करेंगे, we have the option of selecting suggestions over here. तो सजेशंस का मतलब ये होता है कि जो कुछ भी यहां पर सेलेक्टेड है उसके बेसिस पर ये ऑटोमेटिक आपको कुछ सजेशंस दे देता है, right. So let's say if I am selecting digital marketing over here, I can go ahead and click on suggestion. तो Digital Marketing से रिलेटेड जो दूसरी चीजें हैं वो हमें यहां पर दिख जाएंगी। अब एक और बहुत जरूरी चीज, जब कभी भी आप किसी भी चीज को यहां पर सेलेक्ट करें, लेट से आपके दिमाग में आया कि IIT, let say IIT Delhi, right, IIT Delhi को मैं टारगेट करना चाहता हूं, तो आप मेक श्योर करें कि आईआईटी दिल्ली को आप टारगेट कर रहे हैं, विच मींस that कि आईआईटी दिल्ली में इंटरेस्ट रखने वाले लोगों को आप टारगेट कर रहे हैं। यहां पर आपको इंटरेस्ट दिख रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि आप उन लोगों को टारगेट कर रहे हैं जो आईआईटी दिल्ली में पढ़ रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है, है ना। इंटरेस्ट रखने वाला ये भी हो सकता है कि आईआईटी दिल्ली का कोई पेज है और मैंने उस पेज को लाइक कर दिया, तो अगर मैंने उस पेज को लाइक कर दिया तो फेसबुक को ये सिग्नल मिलेगा कि Umar has the interest in IIT Delhi, but मैं पढ़ता तो हूँ नहीं वहाँ पर, ठीक है। तो आपको ये मेक श्योर करना है यहाँ पर, जैसे मैं यहाँ पर जाता हूँ and I am searching IIT, ठीक है, केवल आईआईटी सर्च किया, तो यहाँ पर अगर आप देखो तो यहाँ पर आपको आईआईटी खड़गपुर के यहाँ पर you can target their employers, ठीक है, आप उनके एम्प्लॉयर्स को टारगेट कर सकते हो, फाइन। इसी तरीके से यहाँ पर आप देखो दिल्ली का जो है आईआईटी दिल्ली का, उनका इंटरेस्ट बेसिस पे आप जिन लोगों को भी आईआईटी दिल्ली में इंटरेस्ट है उनको आप टारगेट कर सकते हो। तो you have to figure out कि आप किस टाइप की जो ऑडियंस है उसको सेलेक्ट कर रहे हो। Coming back over here, browse पे हम आ जाते हैं ताकि हम एक बार सारी चीज़ों को देख लें। So we will go to demographics, और डेमोग्राफिक्स में आप एडुकेशन के बेसिस पे, फाइनेंशियल जो इनकम है उसके बेसिस पे आप टारगेट कर सकते हैं, लाइफ इवेंट के बेसिस पे कर सकते हैं, people who have their date of birth in the month of let's say December, तो अगर आप उन लोगों को टारगेट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो जो गिफ्ट रिलेटेड ऑनलाइन बिजनेसेस हैं आ, वो इसका यूज़ कर सकते हैं। लाइफ इवेंट्स का वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से यूज़ करते हैं। जो प्रिंट ऑन डिमांड बिजनेसेस होते हैं वो लाइफ इवेंट्स का बहुत अच्छे तरीके से यूज़ करते हैं। लेट्स से मैं सारे पेरेंट्स को टारगेट करना चाहता हूँ, so if I am advertising for any school, मैं किसी स्कूल के लिए या किसी भी एडुकेशनल ग्रुप के लिए अगर मैं एडवर्टाइज कर रहा हूँ, so I have all these options, ठीक है। Parents with teenagers and then toddlers के लिए भी हैं यहाँ पर। अगर आप देखो 0 से 12 मंथ्स के जो पेरेंट्स हैं, right, parents with adult children is there, and then like parents with toddlers, यहाँ पर आप देख सकते हो, राइट, 1 टू 2। तो अब इनके लिए जो भी टॉयज़ वगैरह खरीदने होते हैं, तो अगर आप कुछ इंपल्सिव बाइंग कराना चाहते हैं, कुछ टॉयज़ या anything which is like necessary for these kids, उसको अगर आप ऑनलाइन सेल करते हैं, so you can go ahead and target these parents. तो आपको समझना पड़ेगा कि आपका जो प्रोडक्ट है वो क्या है या आपकी जो सर्विस है वो क्या है, और उसके बेसिस पर आप यहाँ पर जो है वो टारगेटिंग करें। और टारगेटिंग में ऐसा नहीं कि सारी उठा के टारगेटिंग आपने एक ही एड ग्रुप के अंदर कर दी। आप टारगेटिंग को बेस्ड ऑन लाइक जिस भी ग्रुप में वो टारगेटिंग आती है या जिस भी टाइप की वो टारगेटिंग है, लेट्स से मैंने कहा बुक्स के बेसिस पे, तो बुक्स को आप एक तरीके से एक अलग सेपरेट एड ग्रुप के अंदर रख दो आप। लेट्स से मैंने कहा इन्फ्लुएंसर्स के बेसिस पे, तो इन्फ्लुएंसर्स को आप सेपरेट एक दूसरे जो एड ग्रुप है उसके अंदर आप रख दो। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा, अ, इस चीज़ को टेस्ट एंड ट्राई करें एंड, एंड फिगर आउट करने की कोशिश करें कि आपके लिए जो बेहतर काम कर रहा है वो क्या है। So you can target people on the basis of relationship status, that's, that's like एक और ऑप्शन आपको बहुत ही पावरफुल डेमोग्राफिक ऑप्शन मिलता है। Then you can target people on the basis of the work, you can target people जो इस इंडस्ट्रीज में काम कर रहे हैं, right. You can target people who are into social services, you can target people who are into education services, who are government employees, global, ठीक है, ग्लोबल मतलब it is not only rigid to, uh, India, ये ग्लोबल दिया हुआ है, ठीक है, कहीं भी वो जॉब कर रहा है। And then you can target people who have IT and technical services, ठीक है, जो इसमें नौकरी कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, those people who are working into legal services. So you have all these different types of option. लेकिन ये आपको कैसे समझ में आएगा जब आप एक एक करके इन ऑप्शंस को देखोगे। मैं आपको रिकमेंड करता हूँ, मैंने किया है खुद से, अपनी जो स्टार्टिंग के डेज थे उसमें मैंने किया है।
मैं भूल जाता था कि यहाँ पर क्या ऑप्शन दिए हुए हैं, तो मैं बार-बार ना इन ऑप्शंस को देखता था कि क्या-क्या ऑप्शंस दिए हुए हैं, फिर से मैं जाता अच्छा ये ऑप्शन भी दिया हुआ है, तो मुझे याद नहीं रहता था कि क्या-क्या इसके अंदर ऑप्शंस हैं। तो आप एक बार ना, एक बार, दो बार, तीन बार आप इन सबको एक बार देखें आराम से बैठ के, तो आपको समझ में आएगा कि ओके मैं उस क्लाइंट के लिए ये कर सकता था, अब जो है वो अपॉर्चुनिटी चली गई, या मैं अपने इस बिजनेस के लिए ये टारगेटिंग कर सकता हूँ, वो अपॉर्चुनिटी नहीं है, right. So we have these different options demographics के बेसिस पे। Then if you will come into interest, तो आप देखोगे यहाँ पर जैसे बिजनेस एंड इंडस्ट्री के बेसिस पे जो लोग इंटरेस्ट रखते हैं, जैसे जो लोग ऑनलाइन बैंकिंग में इंटरेस्ट रखते हैं उनको हम लोग टारगेट कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर बहुत सारे हैं जो लोग इंटरटेनमेंट में इंटरेस्ट रखते हैं, इंटरटेनमेंट में भी आप देख सकते हो, जो लोग म्यूजिक में और किस टाइप की म्यूजिक में इंटरेस्ट रखते हैं। सो देयर इज लाइक कितना आप नैरो जा सकते हो, सारे ऑप्शन है आपके पास, बट करना आपको ये ऑटोमेटिकली आपको टारगेटिंग करके नहीं दे देगा, ये आपको ऑप्शंस दे रहा है। अब आपको फिगर आउट करना है कि आप बेहतर तरीके से जो है आप अपनी टारगेटिंग किस तरीके से सेलेक्ट करें। Then we have on the basis of behaviour. वैसे सबसे बड़ा जो सेगमेंट है दैट इज इंटरेस्ट वाला ही सेगमेंट, इसमें सबसे ज्यादा आपको ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। Then if you go ahead to behaviour, तो बिहेवियर में आप देख सकते हो जिनकी एनिवर्सरी आने वाली है कुछ कमिंग टाइम में, right. So cake making companies, वो सब इनको टारगेट कर सकते हैं, so that people can like order from their online portal, उनको कुछ एडिशनल ऑफर्स वगैरह शो कर सकते हैं। देन कंज्यूमर क्लासिफिकेशन के बेसिस पर है ये। एंड देन आप देखो यहाँ पर मोबाइल डिवाइस यूजर्स के बेसिस पर है। देन वी हैव पॉलिटिक्स के बेसिस पर, राइट। अच्छा, जैसे अगर आप कोई पॉलिटिकल कैंपेन रन कर रहे हैं, एक और एग्जांपल हम लोग लेते हैं, जैसे आप कुछ पॉलिटिकल कैंपेन रन कर रहे हैं और आप चाहते हो कि आप उन लोगों को टारगेट करें जो पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट रखते हैं, तो आप जो पॉलिटिकल फिगर्स हैं, जो आपके देश की पॉलिटिकल फिगर्स हैं, उनमें जो लोग इंटरेस्ट रखते होंगे, जाहिर सी बात है कि पॉलिटिक्स में भी थोड़ा बहुत इंटरेस्ट रखते होंगे, तो आप उनको टारगेट कर सकते हो, राइट। पॉलिटिकल पार्टीज में जो लोग इंटरेस्ट रखते हैं आप उनको टारगेट कर सकते हो। लेट्स सी यहाँ पर हमें ऑप्शन दिखता है कि नहीं। लेट्स टाइप भारतीय जनता पार्टी, तो भारतीय जनता पार्टी मैंने अभी टाइप किया था, उससे तो मुझे यहाँ पर रिस्पॉन्स नहीं दिखा, but as soon as I have typed BJP, आप देख सकते हो यहाँ पर बीजेपी गुजरात दिख रहा है, ठीक है। Let's say if we are going ahead and targeting Congress, अगर मैं कांग्रेस टाइप करता हूँ तो आप देखो यहाँ पर एआईटीसी दिख रहा है हमें, all India Trinamool Congress I can target, right. Indian National Congress में जो लोग इंटरेस्ट रखते हैं उनको हम टारगेट कर सकते हैं। तो अब हमें ये समझना पड़ेगा जाकर डिटेल में कि वास्तव में मेरी ऑडियंस इस टाइप के इंटरेस्ट रखने वाली है भी या नहीं है, फिर आपको यूज करना पड़ेगा और आपको टेस्ट करना पड़ेगा कि ठीक है ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है ना। तो आप सबसे पहले जब आप कभी भी कोल्ड ऑडियंस बनाएं, आप देखिए कितनी वैरायटी ऑफ ऑडियंसेज आप बना सकते हैं। ऐसा मत करें आप कि डायरेक्टली आप जाएं यहाँ पर और बस कोल्ड ऑडियंस आप बनाना शुरू कर दें। कई बार आपको बहुत ही ज़्यादा रिसर्च करनी पड़ती है कोल्ड ऑडियंस बनाने के लिए, इसीलिए फेसबुक ने आपको ये भी ऑप्शन दिया हुआ है कि आप यहाँ पर ऑडियंस बना लें।
उसके बाद आप इस ऑडियंस को सेव कर लें। अगर आपको अभी कैंपेन नहीं बनाना है कोई बात नहीं, आप ऑडियंस बना लें और ऑडियंस को सेव कर लें। ये काम आप यहाँ से भी कर सकते हैं। मैं इसको क्लोज करता हूँ। आप यहाँ पर जाएंगे, ठीक है, you go to audiences over here, ठीक है। जब आप ऑडियंसेस पे यहाँ जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको, यहाँ पर अगर मैं जाता हूँ और मैं सेव्ड ऑडियंस के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मुझे ऑडियंस क्रिएट करने का ऑप्शन मिलता है। तो मैं यहाँ से different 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 audiences बना लूँगा, क्रिएट कर लूँगा और उन सब ऑडियंसेस को मैं यहाँ देख सकता हूँ कि मैंने कौन-कौन सी जो है वो ऑडियंसेस बनाई हुई हैं। उसके बाद जब जब जैसे जैसे मुझे जिन जिन एड ग्रुप्स के अंदर, जिन जिन कैंपेन्स के अंदर जिस भी तरीके की मुझे ऑडियंस को यूज़ करना होगा प्रैक्टिकली मैं इसको यूज़ कर लूँगा, बट बनाना तो हमें पड़ेगा ना। तो जब भी आप फ्री हो, ठीक है, अगर आप किसी क्लाइंट के लिए काम कर रहे हो और सेव्ड ऑडियंस आपको ढूंढनी है, कोल्ड ऑडियंस ढूंढनी है, तो जब भी आप फ्री हो आप ऑडियंसेस बनाकर रख लें और उसको जैसे आपको ज़रूरत पड़े वैसे आप उसको यूज़ करें। दोस्तों आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। एक्चुअली ऑडियंसेस बनाने की हैक्स नहीं है, ठीक है। ऑडियंसेस बनाने में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वो ये है, आप कितना टाइम देते हो इसको और कितने तरीके से आप सोच सकते हो कि मेरा जो प्रोस्पेक्ट है या मेरे क्लाइंट का जो प्रोस्पेक्ट है, जो कस्टमर बन सकता है, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, वो फेसबुक पे क्या करता है, उसके बेसिस पे आप ऑडियंस बनाते हो। कोई ऑडियंसेस की हैक्स नहीं है, कुछ टूल्स वगैरह हैं जो मैं आप, आपको बताऊंगा, कुछ एक्सपेरिमेंट्स हैं जो भी मैं आपको बताऊंगा। तो ऑडियंस वाला जो सेक्शन है ना, ये एक छोटा सा मॉड्यूल जो है ना, तीन चार वीडियो हो सकता है, तीन चार वीडियोज़ में ये आगे जाए, ठीक है। बट अभी जो सबसे पहले हम लोग को शुरुआत करनी थी ऑडियंसेस के रिस्पेक्ट में, वो यही करनी थी कि जो हमें सेव्ड ऑडियंस का ऑप्शन मिलता है, जो सेव्ड ऑडियंस का ऑप्शन मिलता है Facebook Ads के अंदर, इसके अंदर कितने कितने तरीके की ऑडियंसेस होती है और इसको हमें कैसे यूज करना। तो आपको क्या करना है, देखना जरूर है एक बार जाकर कि क्या-क्या इसके अंदर ऑप्शंस दिखते हैं और ये समझने की कोशिश करना है सबसे पहले किसी भी बिजनेस के लिए आप ऐड चलाएं कि हमारे बिजनेस के रिलेवेंट जो ऑडियंस है, जो एग्जैक्ट ऑडियंस है, उसके क्या एट्रीब्यूट्स हैं, उसके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। अगर ये समझ में आ गया तो कोल्ड Audience Targeting बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगी। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। Facebook ad series, Google ad series और बहुत सारी जो सीरीज हैं, इवन गूगल एनालिटिक्स 4 की भी सीरीज इस पर्टिकुलर, अ, चैनल के ऊपर अवेलेबल है और बहुत सारी सीरीज आने वाले टाइम में आने वाली हैं। कुछ नए मज़ेदार अनाउंसमेंट्स आने वाले हैं। हम डेडिकेटेड हैं आपको नया हर दिन हर कुछ बेहतर तरीके से सिखाने के लिए। अगर आप तैयार हैं तो कमेंट करके मुझे बताएं कि yes I am ready, I am there, I am ready to learn. That's it for this particular video. See you in the next video. Till then, goodbye.